हेलो डियर लर्नर, जय हिंद सभी को। स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में, जो कि PSYCHOLOGY से संबंधित होगी, मनोविज्ञान, चाइल्ड डेवलपमेंट, जो कि MCQ SERIES 5। इससे पहले चार, अ, एमसीक्यूज बनाई जा चुकी हैं मनोविज्ञान से संबंधित, आप उन्हें भी ज़रूर देखिए। PLAYLIST में आपको सारी वीडियोज मिल जाएंगी और PLAYLIST का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसे ज़रूर देखिए। किसी भी परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी प्रश्न आपको इसमें मिलेंगे, क्योंकि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस जो कि PSYCHOLOGY से रिलेटेड होते हैं, व्यवहार से रिलेटेड होते हैं, वो आपको ज़रूर मिलेंगे। साथ ही, अ, टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप उसे भी ज़रूर क्लिक करें और जुड़ें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। ये रहा आपके सामने पहला सवाल। इससे पहले यदि आप चैनल में नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें और ऑल पर क्लिक करें, ताकि आने वाले ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो को नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और लाभ उठाते रहें। साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये रहा आपके सामने पहला सवाल कि आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ है, meaning of modern PSYCHOLOGY is क्या है, देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए मन का अध्ययन, study of mind. Option B शरीर का अध्ययन, study of body. Option C आत्मा का अध्ययन, study of soul. Option D व्यवहार का अध्ययन, स्टडी ऑफ बिहेवियर। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, व्यवहार का अध्ययन। देखिए, पहले हम, अ, मन का अध्ययन, आत्मा का अध्ययन, बहुत सारे जितने भी अध्ययन करते चले आए, लेकिन उनका कोई, अ, वास्तविकता नहीं दिखी, जिसके कारण से हमारा एक डायनेमिक प्रोसेस होता चला गया, एक गतिशील प्रक्रिया होती चली गई और आज हम इसे एक, अ, व्यवहारिक अध्ययन के रूप में देखते हैं। वर्तमान में विज्ञान को, सॉरी, वर्तमान में मनोविज्ञान को हम व्यवहारिक स्वरूप में देखते हैं, इसलिए आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ होता है व्यवहार का अध्ययन करना। क्वेश्चन नंबर टू जो आपके सामने है कि प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक है, यानी कि अगर प्राइमरी टीचर होगा तो वो, आ, क्या ज़रूरत है उसको चाइल्ड PSYCHOLOGY, आ, जानने की, समझने की। तो चलिए देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए, यह बच्चों को अनुशासित बनाने में सहायता करता है। ऑप्शन बी, परीक्षा के परिणाम में उन्नति होती है। ऑप्शन सी, यह बच्चों को अभिप्रेरित करने के लिए सुविधाजनक बन जाता है। ऑप्शन डी, यह बच्चों के व्यवहार को समझने में सहायता करता है। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, यह बच्चों के व्यवहार को समझने में सहायता करता है। मीन्स बाल मनोविज्ञान देखिए, बच्चे से संबंधित उसकी पूरी PSYCHOLOGY पता हो जाएगी, उसकी विशेषताएं पता हो जाएंगी, उसकी अवस्थाओं के बारे में ज्ञान हो जाएगा, किस अवस्थाओं में क्या डेवलप होता है, कितना डेवलप होता है। जब ये जानकारी हो जाएगी तब उसके पूरे व्यवहार को हम समझने लगेंगे। तो वो तभी हो सकता है जब बाल मनोविज्ञान का ज्ञान एक शिक्षक को हो। इसलिए हमारा option D is the correct answer. यह बच्चों के व्यवहार को समझने में सहायता करता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री जो आपके सामने है कि पाँच साल का एक बच्चा यह तर्क नहीं कर पाता कि जब पानी को ऊंचे और सकरे गिलास से चौड़े बर्तन में डाला जाता है तो पानी की मात्रा उतनी ही रहती है। ऐसा इसलिए होता है कि हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए, वह प्रतीक नहीं बन पाता। ऑप्शन बी, वह अनुकरण नहीं कर पाता। ऑप्शन सी, वह उल्टा चिंतन नहीं कर पाता। ऑप्शन डी, उसका व्यवहार उद्देश्योन्मुखी नहीं होता है। यहाँ डबल सा हो गया है, यहाँ उद्देश्योन्मुखी होगा। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer. वह उल्टा चिंतन नहीं कर पाता, यानी कि जो रिवर्स थिंकिंग होती है वो नहीं कर पाता, इसीलिए ऐसा होता है। नहीं तो अगर लंबा गिलास कितना भी हो, अगर चौड़े गिलास में हम पानी डालें तो वो उतना ही आता है। बट होता क्या है कि हमारा कॉन्सेप्ट और जो क्लियर नहीं रहता, जो पियाजे महोदय की थ्योरी है अगर उन्हें पढ़ा जाए तो पूरी तरीके से आपको नॉलेज हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer. Question number four कि बच्चों में सामाजिक भावना का विकास करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार सर्वोत्तम है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए, विद्यालय में विभिन्न त्योहारों का आयोजन करना। ऑप्शन बी, अभिभावकों को विद्यालय में आमंत्रित कर बैठकों का आयोजन करना। ऑप्शन सी, बच्चों को स्वस्थ स्पर्धा के लिए तैयार करना। ऑप्शन डी, विद्यालय में बाल मेला आयोजित करना। इन चारों में से जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer. विद्यालय में विभिन्न त्योहारों का आयोजन करना। जितने भी फेस्टिवल्स होते हैं, कुछ भी आए, किसी से भी रिलेटेड हो, वहाँ पर एक आ, बेहतर ऑर्गेनाइज करना चाहिए। उससे क्या होगा कि जितनी भी जो अपना संस्कृति होगी, जो सामाजिकता होगी, पूरी तरीके से बच्चा जानेगा। यही एक मेन तरीका है। बाकी अभिभावकों को विद्यालय में बैठा लेंगे तो वो ये मीटिंग करेंगे कि बच्चे का कितना डेवलपमेंट हुआ है, क्या हुआ है। इससे सामाजिकता की भावना का विकास नहीं होगा। बच्चों को स्वस्थ स्पर्धा, ये तो एक कंपटीशन होता है तो इससे रिलेटेड नहीं है। विद्यालय में बाल मेला का आयोजन करना, फेयर इन स्कूल चिल्ड्रन जो बच्चे बच्चे होंगे, तो ये ज़्यादा उतना ज़्यादा सामाजिक भावना का विकास नहीं करता, लेकिन जो हमारा अप्रोप्रिएट है वो option A is the correct answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव कि विकास डॉट डॉट से डॉट डॉट की ओर बढ़ता है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सामान्य से विशिष्ट की ओर, ऑप्शन बी जटिल से कठिन की ओर, ऑप्शन सी विशिष्ट से सामान्य, ऑप्शन डी साधारण से आसान। तो हमारा सही जवाब होगा option A is the correct answer, सामान्य से विशिष्ट की ओर। देखिए सामान्य का मतलब होता है, अगर हम देखें तो इसको हम पूर्ण से लेते हैं और जो विशिष्ट है उसको हम अंश से लेते हैं। तो कभी भी जब डेवलप्ड होता है तो जैसे कि आप मनुष्य को ले लीजिए, जब हम देखते हैं तो पूरा शारीरिक रूप से देखते हैं, पूरी तरीके से एक आकार बन जाता है, बट उसकी जो विशेषताएं होती हैं, जो उसके गुण होते हैं, वो स्पेसिफिक में आते हैं। वो फिर बाद में धीरे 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 अकॉर्डिंग टू नेचर डेवलप होते रहते हैं। इसलिए हमारा option A is the correct answer. Question number six क्या कहता है कि बालक एक ऐसी पुस्तक है जिसका शिक्षक को अद्योपांत यानी इन टू इन अध्ययन करना चाहिए। उपर्युक्त कथन किसके द्वारा दिया गया है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। Option A Plato, option B अरस्तु, ऑप्शन सी रूसो, ऑप्शन डी रॉस। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, Rousseau. देखिए एक दो डेफिनेशन पूछ ही लेता है किसी ना किसी एग्जाम में किसी भी तरीके की, तो आपको एक ऐसी कुछ अनोखी डेफिनेशंस आपको याद भी रखने की ज़रूरत होती है ताकि आप पूरी तरीके से कम से कम अगर एक दो डेफिनेशन आए भी तो आप उन्हें कर सकें। ज़्यादातर अब प्रेजेंट टाइम में एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस हर एग्जाम में आते हैं, फैक्चुअल क्वेश्चंस बहुत कम आने लगे हैं, क्योंकि आपका उसके प्रति व्यवहारिक ज्ञान कितना है, आप उसे कितना प्रायोगिक समझ सकते हैं प्रैक्टिकल रूप में, इसलिए ऐसा प्रश्न दिया जाता है। इसलिए आपके लिए बहुत ही उपयोगी हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए कि ज़्यादातर बच्चे प्रथम सार्थक शब्द इस उम्र में बोलते हैं। देखते हैं किस उम्र में। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए तीन महीने में, ऑप्शन बी छः महीने में, ऑप्शन सी पैंतीस से चालीस महीने में, ऑप्शन डी दस से तेरह महीने में। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, दस से तेरह महीने में।
क्वेश्चन नंबर आठवां देखिए कि किशोरावस्था में बालकों को सहयोग देने के लिए आवश्यक है, यानी कि जो एडोलसेंस की एज होती है, जिसको टीन एज भी कहते हैं, तो बालकों को सहयोग देने के लिए क्या जरूरी है? हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए मोटिवेशन यानी कि अभिप्रेरणा, ऑप्शन बी गलती निकालना, ऑप्शन सी आलोचना करना, ऑप्शन डी नकारात्मक व्यवहार करना। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option A is the correct answer, motivation यानी कि अभिप्रेरणा देना चाहिए। अब ये गलती निकालना, आलोचना करना, ये सब नकारात्मकता में चले जाते हैं। हमको पॉजिटिव खोजना है, वो है हमारा मोटिवेशन। क्वेश्चन नंबर नाइन कि यह जानना कि सिलाई मशीन कैसे चलाएं एक उदाहरण है। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए प्रक्रियात्मक ज्ञान का, ऑप्शन बी घोषणात्मक ज्ञान का, ऑप्शन सी स्पष्ट ज्ञान का, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, प्रक्रियात्मक ज्ञान का, यानी कि प्रोसीजरल, प्रोसीजरल नॉलेज का एक उदाहरण है कि सिलाई मशीन कैसे चलाएं, यानी कि वो प्रोसीजर की बात कर रहा है, डिक्लेरेटिव नॉलेज की बात नहीं कर रहा। घोष ऐसा तो कह नहीं रहा कि मैं सिलाई मशीन सीख गया, ये एक प्रकार की घोषणा हो गई। स्पष्ट ज्ञान का बिल्कुल एक स्पष्ट बिल्कुल नहीं है। तो सिलाई मशीन एक चलाए से प्रोसीजर से रिलेटेड है, इसलिए हमारा option A is the correct answer. Question number दस देखिए, प्रश्न दसवां क्या कहता है आपके सामने है कि एक बच्ची कहती है कि धूप में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, यह डॉट डॉट की समझ को प्रदर्शित कर रहा है। ऐसे ही एप्लीकेशन बेस्ड पूछे जाते हैं। वीडियो में अंत तक बने रहिए, अच्छा लगे तो लाइक भी करिए। सवाल है कि एक बच्ची कहती है कि धूप में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, ये डॉट डॉट की समझ को प्रदर्शित कर रही है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए अहम केंद्रित चिंतन, ऑप्शन बी कार्य कारण, ऑप्शन सी विपरीत चिंतन, ऑप्शन डी प्रतीकात्मक विचार। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer. ये कॉज एंड इफेक्ट है, कार्य कारण है। वो मतलब आ, वो कहती है कि धूप में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, यानी कि किसके कारण से? धूप के कारण से कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं कि वो अहम दिखा रही है, यहाँ पर अहम की कोई बात नहीं है, रिवर्स थिंकिंग की यहाँ कोई बात नहीं है। ऐसा नहीं कि सिंबॉलिक या थॉट या प्रतीकात्मक विचार कर रही, बिल्कुल नहीं। तो इसलिए हमारा option B is the correct answer, कार्य कारण। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, कहता है कि बच्चे के समाजीकरण में विद्यालय है, यानी जो सोशलाइजेशन होता है बच्चे का, उसमें विद्यालय क्या है? हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए प्राथमिक कारक है, ऑप्शन बी द्वितीयक कारक है, ऑप्शन सी कोई भूमिका नहीं है, ऑप्शन डी बहुत कम भूमिका है। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer, द्वितीयक कारक है।
अगर पूछता कि प्राथमिक कारक कौन सा होता है तो हमारा परिवार होता है और द्वितीय कारक विद्यालय होता है। ये आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, बारहवां प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है या सही सिद्धांत नहीं है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए सांतत्य का सिद्धांत यानी कि, अ, कंटिन्यूटी या निरंतरता का सिद्धांत जिसे कह सकते हैं। ऑप-, ऑप्शन बी वैयक्तिक विभिन्नता का सिद्धांत यानी कि principles of, uh, individual differences. Option C pattern की एकरूपता का सिद्धांत। ऑप्शन डी विशिष्ट से सामान्य का सिद्धांत। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, विशिष्ट से सामान्य का सिद्धांत। क्योंकि सवाल कह रहा है कि कौन सा सही सिद्धांत नहीं है विकास का, तो हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, क्योंकि विशिष्ट से सामान्य नहीं होता, सामान्य से विशिष्ट होता है। आप लोगों ने कभी देखा है कि पहले, अ, व्यक्ति का पहले, अ, शारीरिक आकार नहीं बल्कि पहले बुद्धि विकसित होती है? ऐसा तो नहीं होता है। जब भी होता है तो पहले एक आकार बन जाता है, उस आकार के बाद ही हम स्पेसिफिक चीज़ें डेवलप होते देखते हैं। आप घर को ले लीजिए, हालांकि एक थोड़ा सा हट के है, बट अगर घर का उदाहरण लें तो कभी भी आप पहले ब-, ऐसा नहीं कि पहले आप अलमारी पहले बना लेते हैं बाद में दीवार खड़ी करते हैं। तो दीवार पहले, अ, पहले ही खड़ी होगी, मतलब आकार पहले ही बनेगा। तो इसलिए जो सिद्धांत होता है वो सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, न कि विशिष्ट से सामान्य की ओर। तो हमारा सवाल नहीं में पूछ रहा है, इसलिए option D is the correct answer. Question number thirteen यानी कि तेरहवां प्रश्न जो आपके सामने है कि सोलह वर्ष की आयु तक मस्तिष्क का भार लगभग कितना हो जाता है। अब यहाँ पर एक एज की बात की गई है कि सोलह वर्ष का अगर कोई व्यक्ति हो गया तो उसकी मस्तिष्क का भार, वजन, वेट कितना हो जाएगा। देखते हैं, हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए सात सौ पचास ग्राम से नौ सौ ग्राम तक, ऑप्शन बी बारह सौ ग्राम से चौदह सौ ग्राम, ऑप्शन सी एक हज़ार ग्राम से बारह सौ ग्राम, ऑप्शन डी आठ सौ ग्राम से एक हज़ार ग्राम। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer, बारह सौ ग्राम से चौदह सौ ग्राम तक सोलह वर्ष की आयु तक मस्तिष्क का भार लगभग हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, चौदहवां प्रश्न जो आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन बालक के नैतिक मूल्यों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। देखते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए बुद्धि, ऑप्शन बी प्रार्थना सभा, ऑप्शन सी सही समाजीकरण, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। तो बुद्धि जो कि हमारे नैतिक मूल्यों के विकास में भूमिका निभाती है, बिल्कुल देखिए कुछ भी डेवलप्ड होता है ना तो हमारा इंटेलिजेंस का शामिल होना उसमें जरूरी होता है।
प्रार्थना सभा यानी कि प्रेयर मीटिंग हो रही है, उससे भी नैतिक मूल्यों का विकास होता है। स्मरण करना, किस तरीके से हम किसी का नाम लेते हैं। सही समाजीकरण, देखिए समाजीकरण का जो वास्तविक अर्थ होता है, जब छोटा बच्चा होता है तो उस समय जो वो चीज़ें सीख रहा होता है उसको हम समाजीकरण कहते हैं। तो अगर सही से समाजीकरण होता है, अच्छे व्यवहार, इसीलिए कहते हैं कि हमेशा जो दादा दादी होते हैं उनके बीच में यदि बच्चा रहता है तो उसका नैतिक और व्यवहारिक विकास बहुत अच्छे से होता है, ऐसा माना जाता है। क्योंकि उनके, उनके साथ रहने से अधिक ऐसा तो है नहीं कि वो खेलते होंगे बाहर जा कर के अनावश्यक कार्य करेंगे, तो उनके साथ बहुत से संस्कारों का, व्यवहारिकता का, नैतिकता का विकास होता है। तो फिलहाल हमारा जो यहाँ सही जवाब होगा option D is the correct answer, सही भी, सभी सही होगा, यानी कि सभी की भूमिका होती है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पंद्रहवां प्रश्न देखिए कि किशोरों का यह महसूस करना कि सभी मेरी ओर देख रहे हैं को संज्ञा दी जा सकती है। ऐसे ही प्रश्न आते हैं और हम वहां भ्रमित हो जाते हैं, तो इसलिए आपको ऐसे भी प्रश्न जानना जरूरी है क्योंकि ऐसे प्रश्न आ रहे हैं। फैक्ट क्वेश्चन बहुत सारे बन गए हैं, आप सीरीज में देखिए, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस की बहुत आवश्यकता है, इसलिए ऐसे क्वेश्चंस सीरीज में आपको मिल रहे हैं, तो देखते रहिए। पंद्रहवां प्रश्न कि किशोरों का यह महसूस करना कि सभी मेरी ओर देख रहे हैं को संज्ञा दी जा सकती है, किसको? तो देखते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए व्यक्तिगत मिथक यानी कि पर्सनल मिथ है, ऑप्शन बी काल्पनिक दर्शक यानी कि imaginate, imaginary audience, option C anorexia nervosa, option D bulimia nervosa. ये सी और डी दोनों खाने से संबंधित हैं। बुलिमिया में तो ज़्यादा खा लेता है तो उसको चिंता रहता है, और एनोरेक्सिया नर्वोसा में वो खाने से संबंधित भी दुश्चिंता रहती है कि मेरा वजन बढ़ जाएगा, इन सबसे रिलेटेड है, और व्यक्तिगत मिथक है नहीं। तो ये काल्पनिक दर्शक है एक प्रकार का। देखिए बस महसूस करना कि सभी मेरी ओर देख रहे हैं, वो कहीं भी है, तो एक प्रकार का इमेजिनरी ऑडियंस है ये, ठीक है। इसलिए हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा? Option B is the correct answer. Question number sixteen देखिए कि निम्नलिखित में से किसका अध्ययन मनोविज्ञान एवं शिक्षण शास्त्र के प्रतिच्छेद बिंदु पर स्थित है?
यानी कि जो मनोविज्ञान और शिक्षा यानी PSYCHOLOGY और जो पैडागॉजी है वो किस बिंदु से संबंधित है या किस मनोविज्ञान से संबंधित है, किसका अध्ययन इसमें करते हैं हम, किसके अध्ययन के अंतर्गत। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए सकारात्मक मनोविज्ञान, ऑप्शन बी औद्योगिक मनोविज्ञान, ऑप्शन सी संगठनात्मक मनोविज्ञान, ऑप्शन डी शैक्षिक मनोविज्ञान। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option D is the correct answer, यानी कि जो मनोविज्ञान एवं शिक्षण शास्त्र के से संबंधित है वो है हमारा option D is the correct answer, शैक्षिक मनोविज्ञान। क्वेश्चन नंबर 17, सत्रहवां प्रश्न जो आपके सामने है, ऐसे कौन से मनोवैज्ञानिक हैं जिनकी मृत्यु हाल ही में 26 जुलाई 2021 को हुई थी? देखिए, सवाल किसी भी तरीके से कुछ भी पूछा जा सकता है, करंट भी दे सकता है, पुराने भी दे सकता है, व्यवहारिक भी दे सकता है, डिपेंड करता है कि आप कितना उसे जानते हैं। तो देखते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए जीन पियाजे, option B Albert Bandura, option C Tolman, option D Kohlberg. तो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, Albert Bandura, जो कि 26 जुलाई 2021, जो अभी 2021 चल रहा है, उसी को इनकी डेथ हुई थी। क्वेश्चन नंबर 18 कि जब एक बच्चा केवल अपने अनुसार दुनिया देखता है और दूसरों के नजरिए की सराहना करने में सक्षम नहीं होता है, तब इसे कहते हैं। बहुत ही ध्यान से देखिएगा, स्किप मत करिए, क्योंकि स्किप कर देंगे तो फिर एक्सप्लेनेशन समझ नहीं पाएंगे और फिर आपको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि उत्तर रट के जाएंगे। इसीलिए कहते हैं कि बहुत सारे वीडियोस और बहुत सारे यूट्यूब चैनल देखते हैं, बट वो जो पढ़ाते हैं वो एग्ज़ाम में आता नहीं है। एग्ज़ाम में वही आता है जो पढ़ाया जाता है, लेकिन हम क्या करते हैं, रट कर जाते हैं एक एक शब्द को, इसलिए उसके अर्थ को ना समझने की वजह से हम उत्तर गलत करके चले आते हैं। डिपेंड करता है कि आपका थिंकिंग कैसा है, इसलिए पूरा एक्सप्लेनेशन सुना करिए। पूरा वीडियो सही से नहीं सुनेंगे, स्किप कर करके देखेंगे तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, सिर्फ रट्टू तोता बनेंगे। इसलिए देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 18 का कि जब एक बच्चा केवल अपने अनुसार दुनिया देखता है और दूसरों के नजरिए की सराहना करने में सक्षम नहीं होता है, तब इसे कहते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए विकेंद्रीकरण, ऑप्शन बी अहम केंद्रित वृत्ति, ऑप्शन सी अंतः प्रज्ञात्मक विचार, ऑप्शन डी जीववाद।
तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer, अहम केंद्रित वृत्ति। देखिए ईगोसेंट्रिक है, उसे लगता है कि सिर्फ, अ, मैं ही देख सकता हूं और दूसरों के लिए सक्षम नहीं है या ना वो करना चाहता है। तो एक प्रकार का ये ईगोसेंट्रिक एटीट्यूड से रिलेटेड है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19, 19वां प्रश्न जो आपके सामने है कि अध्यापक का कौन सा कार्य उपयुक्त अधिगम वातावरण बनाने में मदद नहीं करता है। यानी कि तीन करेंगे, एक नहीं करेगा, चार ऑप्शंस होंगे, ये रहे आपके सामने। ऑप्शन ए बच्चों को सुरक्षा का भाव देना, ऑप्शन बी बच्चों को स्वतंत्रता का भाव देना, ऑप्शन सी बच्चों को अन्य बच्चों की आलोचना करने देना, ऑप्शन डी बच्चों को निर्भय बनाना। आप समझ गए होंगे हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. देखिए कभी भी एक अच्छे वातावरण का निर्माण नहीं किया जा सकता है यदि हम आलोचना करने देते हैं बच्चों को। पहले हम उन्हें सिखाएं कि वास्तव में आलोचना का मतलब क्या होता है। ऐसे नहीं कि किसी को भी गलत करने कहने देना, आलोचना करने देना, ये निगेटिविटी का पॉइंट है। ये सब दार्शनिक लोग, अ, करते हैं क्योंकि उनको एक उत्तर से संतुष्टि नहीं मिलती है। लेकिन हम शुरू में ही बच्चों को अगर ऐसा सिखाएंगे तो उनका बेसिक कॉन्सेप्ट भी डेवलप नहीं होगा, क्योंकि आलोचना करने के लिए भी हमें उसके बारे में पूरी जानकारी, पूरा ज्ञान होना चाहिए। आलोचना किसी के बारे में डायरेक्ट नहीं कर सकते, आपको तथ्य आधारित प्रूफ बेस्ड होना चाहिए पूरी तरीके से। आपको तब जानकारी हो तभी आप किसी की आलोचना करें कि वास्तव में दूसरा गलत क्यों है। तो फिलहाल हमारा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 19 का सही जवाब होगा ऑप्शन सी, कि बच्चों को अन्य बच्चों की आलोचना करने देना, यही एक उसका कार्य नहीं है एक अच्छे अधिगम वातावरण को बनाने में। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, 20वां प्रश्न जो आपके सामने है कि बुद्धि पर वंशानुक्रम का प्रभाव होता है, किसने कहा? हमारे पास चार ऑप्शन हैं, option A Gesell, option B Galton, option C Terman, option D doctor Mathur. हमारा सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer, Galton. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 21 क्या कहता है कि सीखने के वक्र किसके सूचक हैं, यानी कि जो, अ, लर्निंग कर्व्स होते हैं वो क्या क्या इंडिकेट करते हैं, वो हम देखते हैं। चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए सीखने की प्रगति के सूचक हैं, ऑप्शन बी सीखने की मौल-, मौलिकता के सूचक हैं, ऑप्शन सी सीखने के गत्यात्मक स्वरूप के सूचक हैं, ऑप्शन डी सीखने की रचनात्मकता के सूचक हैं। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option A is the correct answer, सीखने की प्रगति के सूचक है, यानी कि एक प्रोग्रेस से रिलेटेड है वक्र जो लर्निंग के होते हैं। Option A is the correct answer.
क्वेश्चन नंबर 22, हम करके सीखते हैं किसने कहा? दो तीन डेफिनेशंस आ ही जाती हैं। हम करके सीखते हैं किसने कहा, ये डेफिनेशन किसी के द्वारा दी गई है। ज़्यादातर लर्निंग बाय डूइंग जो थ्योरीज हैं वो सब, अ, जॉन डीबी या दर्शन में देखें तो प्रयोजनवाद से संबंधित होती हैं, लेकिन कोई, अ, विशेष व्यक्ति परिभाषा दिया है कि हम करके सीखते हैं। देखते हैं, हमारे पास चार ऑप्शन हैं। Option A Yoakum, option B doctor Mace, option C Simpson, option D Kolsnik. सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer, doctor Mace. Question number 23 जो आपके सामने है कि अधिगमकर्ता केंद्रित विधि का आशय है। जो लर्नर सेंटर्ड मेथड होता है उसका क्या मीनिंग है देखते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए उन विधियों को अपनाना जिसमें शिक्षक मुख्य कर्ता होता है। ऑप्शन बी वह भी, नेक्स्ट जो है ऑप्शन बी देखिए कि वह भी दिया, यानी वह भी देना से संबंधित है। ऑप्शन बी वह भी देना, जहां मतलब अधिगम में अधिगमकर्ता की अपनी पहल तथा प्रयास सम्मिलित होते हैं। ऑप्शन सी किसी शिक्षक अधिगमकर्ता के लिए स्वयं निष्कर्ष निकाल देते हैं। ऑप्शन डी परंपरागत व्याख्यात्मक विधियां हैं। तो क्वेश्चन नंबर 23 का सही जवाब क्या होगा? Option B is the correct answer, यानी कि वह भी देना जहां अधिगम में अधिगमकर्ता की अपनी पहल तथा प्रयास सम्मिलित होते हैं। यानी कि ये इससे रिलेटेड है कि देखिए जो अधिगमकर्ता केंद्रित विधि होती है, अगर सीखने वाला ही अपनी पहल खुद से ना कर सके तो इसका मतलब कि ये उसके अनुसार नहीं है, उसमें केवल शिक्षक का ही रोल है बस। इसलिए हमारा ऑप्शन बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 24 कि अधिगम का सबसे उपयुक्त कार्य है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन ए व्यक्तिगत समायोजन, ऑप्शन बी सामाजिक व राजनीतिक चेतना, ऑप्शन सी व्यवहार परिवर्तन, ऑप्शन डी स्वयं को रोजगार के लिए तैयार करना। हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, यानी कि व्यवहार परिवर्तन। अगर कभी-कभी ऐसा भी पूछ सकता है कि लर्निंग का की पॉइंट क्या है, यानी कि अधिगम का मुख्य बिंदु क्या है, तो उसका क्या होता है? चेंज, यानी कि बदलाव। ये भी आपको ध्यान रखना है। तो अधिगम करते हैं मतलब व्यवहार में परिवर्तन होगा।
अधिगम मतलब आपने शिक्षा प्राप्त कर ली। जैसे मैं एक उदाहरण दूं, जैसे Special Education में आप पहली बार आए हैं, आपसे कोई सवाल पूछा जाएगा तो आप जवाब नहीं दे पाए, यानी कि अभी आपका Special Education के प्रति व्यवहार परिवर्तित नहीं हुआ है, आपने लर्निंग नहीं की है। लेकिन एक महीना दो महीना बाद अगर वही सवाल किया जाता है और जब आप सीख करके जब आप जवाब देने लगते हैं, that is called behaviour change हो गया आपका, आप उसके बारे में जानकारी हासिल कर लिए, तो वो क्या कहलाता है, आपके अंदर व्यवहारिक परिवर्तन आ गया। जैसे कभी कहता नहीं लोग तुम्हारे अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं, यानी कि वो पहले जो ऑब्जर्व करता था उससे संबंधित आपको जानकारी नहीं थी, बट अब हो गई है, इसलिए वो कहता है कि बहुत चेंजेस आ गए हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 25 कि नवीन ज्ञान की प्राप्ति होती है। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए ज्ञान स्थानांतरण के द्वारा, ऑप्शन बी रटने के द्वारा, ऑप्शन सी अनुभव से नवीन अर्थ ढूंढने के द्वारा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option C is the correct answer, अनुभव से नवीन अर्थ ढूंढने के द्वारा। देखिए जब भी हम कुछ नया चीज खोजते हैं तो हमारा पुराना जो अनुभव होता है ना वो शामिल होता है, तभी हम नए ज्ञान की प्राप्ति कर सकते हैं। एकदम नया होता है तो काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन नए ज्ञान की प्राप्ति अनुभव से नवीन अर्थ ढूंढने के द्वारा ही होती है, इसलिए हमारा ऑप्शन सी सही है। रटने के द्वारा तो हो ही नहीं सकती। तो ये आज के 25 क्वेश्चंस I hope, अ, कि आपको पसंद आए होंगे और ऐसे ही एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस आपको मिलते रहेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करें, साथ ही कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप कितने सही कर पाएँ, एंड दोस्तों तक भी शेयर करें। Thank you so much. जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।